हरियों, सवाना बिजासत्रमा परंपुज्य ओमानंजी वेद योग साधना विशेपर वक्तवे आपसे, आजे सांजना साड़ा छो कला के सुप्रसिद्ध गाई का धनाश्री पंडित प्रस्तुत करसे गजल, बजन अने ठुमरी, आउतिकाले सवाना साथ वागे परंपुज अनुभवा नंजी उपनिश्द एक साधना आभिशेपर वक्तवे आपसे, आ सर्वे कारे क्रम मानुवा माटे हार्दी का मंत्रन हरियों अज्वा नंग्वा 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 नंग् प्रियात्मन, कल हम लोग चर्चा करें से मंत्र विद्या की, कि मंत्र अपने अंदर रखा हुआ है, चारों वेदों के मंत्र आत्मा के उपर और मन के भीतर रखे हुए हैं, अर्थात पूरा ब्रम्भांड का ज्यान, ज्यान का बोध कराने वाला वेद आपके अंदर है, ज्य आरे वेदों के सब्द भी आपके अंदर है, और मूल शब्द जो ओम है, अक्षर है, नश्ट नहीं होता, वो भी आपके अंदर है, मूल शब्द जो है, ओम है, वो अक्षर है, अक्षर माने जो कभी नश्ट नहीं होता, त्रिकाल वेग समान रातना है, वो भी आपके बढ़न क्षाव नहीं रहास्ट को जो नहीं परिछार करता है वह इसे ज्ञानी के अधनिंव उन्य जांग है जिस्ता महीं प् किन है जरजाएगी और यह क्यों पन्लगjangκι भी आप का ज्ट मत ज्ञान की तो अंदर से भ्यान साथ-ब शाद मेग को रींसन्हें जरजर होते ही, सरी sih के जल जाने से, समाफ़ हो जाएगा फिर, लेकिन इंदरी मन-Buddji नहीं नस्ठ होगा, शरीर निकलेगा, शरीर से निकलेगा आत्मा, तो मन बुद्धी नहीं मरते शरीर मरता है और शरीर छूट जाएगा और इंद्रिया, मन बुद्धी, चित, अंकार इस सब के आत्मा के साथ निकल जाएगे आत्मा जहाँ जाएगे वहीं जाएगे जहाँ जाएगे जिसे एक मख्षी, उड़ी, रानी मख्षी, सारी मख्षीं उसके साथ चले जाती हैं, ऐसे आत्मा निकला, दूसे दे में गया तो सारी इंद्रिया, मन बुद्धी सब उसके साथ चले जाएगे और मालो कुद्धे के दे मिला तो वो इंद्रिया, बुद्धी, चितांकार सब कुट्टे के दे में रहेंगे, अब कुट्टे के इंदर क्यों कि रिजिनिक फेकल्टी नहीं है, वो विचार करके ब्रह्म ज्ञान नहीं प्रत कर सकता, कोई प्राणी नहीं कर सकते, 84 लाख यूनियों में, कोई प्राणी, हिंद्री है, मन है, बुद्धी है, तेकर वो प्रक्ट नहीं होगा ग्यान, चोनी प्रकट के रिजिनिक फैकल्टी नहीं है, विचार शक्ति नहीं है कि ग्यान प्रकट हो जाए, इसे पड़ा रहेगा, कीडि मकोडी में भी वही रहेगा, वही मन, वही इन्दी बुद्ध सब रहेगा, देकर उसके ऐदे़ वो म जहां गए वहां पर कपड़े मिल जाते हैं, तो आप गर्ट ही कपड़े बंसे कबस पड़े रहें, फिर चलेगा अपने कपड़े लेकर, फिर दूसरे जग़े से हुआ, ऐसे ही इंदि मरंता करन, जो जाते हैं निकल के आत्मा के साथ, वो हर देव में प्रक्रत नहीं होते है हर दें उन्हें दिब्बश्रिक्त प्रक्ट नहीं होती है तेवन मनुस्थ के सरीर में जाने पर ही प्रकट होती है और कहीं नहीं होती है इसलिए चौरास इलहा क्योनिया ज्ञान विज्ञान के नहीं है किसके लिए है भोग के लिए है भोग होता बस और कुछ नहीं होता है प्रगत नहीं होगी, जो भोग कर चुका है, जो कर्म संस्कार बने हुए है, उसके संस्कारों का फल भोगे हुए है, उसके पाप किया है, और कुत्ता बन गया, कुत्ता देह में जागर उस पाप का फल भोगेगा, सांप बन गया है, तो फल भोगेगा, कर्म नहीं करेगा, कर कर्म कियल मनुस्त देह में करता है बाकी चौरास इलाक योनियों में उस कर्म का फल भोगता है तो यह हमारी योनियों भोग योन नहीं है ठीक थोड़ा भोग होता है लेकिन है ये कर्म योनियों कर्म कर्म से उन्नत होती कर्म से फल मिलता है सुख या दुखा बाकी योनिया को कर्म नहीं करते हैं, वो कर्म पिछले जनम के किये हुए का केवल फल भोगते हैं, इसलिए हमें कर्म पर विसेध्यान रखना होगा, जिसका कर्म बदल गया, बिगड़ गया, जीवन का, कर्म सुधर गया, अच्छे कर्म हो गया, तो सीधा स्वर्ग मिल गया, और निश्काम हो गया, तो मौक्ष हो गया, तो आपके जीवन का लक्ष, मीडियम में रहो, तो स्वर्ग पाने के लिए हैं, और आगे जारा जाओ, तो मौक्ष के लिए हैं, मूल तो मौक्ष के लिए हैं, क्योंकि ये गेट आप अनन्द है, इस रास्ते जाके आनन्द मिलता है, हेवन मिलत है जंशम्ताति मिल गएि ऐसाइ मिल गई बच्चे मिल गए कूर्शी मिल गई सब कुछ मिल गया है बनको हो गया वाहा API प्राकथ हो तर क्शवर्ग हो अश्कहरम Idaho हौ तरिम घंर का सुखया प्रतो हो समयां जिसे मोधी सुखरम में मनों वांजी नीचे हैं, बड़े बड़े द्योगपदी है, अटानियम बारी स्वर्ग में हैं, सविए आनंद हैं, बड़े बड़े सब देव नेता, सब स्वर्ग में बैठे आनंद मौझ कर रहे हैं, और जब उतरेंगे वहां से तब जान देखा जाएंगे, वो जाएं स्वर्ग में सब स्वर्ग के सब साथन हैं, लेकिन उन साथनों से आकर्शन नहीं होना, स्वर्ग में बड़िया बड़िया खाना पकवान हैं, बड़िया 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 सेवक लोग हैं, सब कुछ है, स्वर्ग है, सब साथन है, लेकिन वहां पहुंच कर पहले में तो स्को भोगनी करना क्या क्योंकि स्वार्ग से नीचिया आना पड़ेंगा अना पड़े कि जो कुरिशी मिली है उसे उतरना पड़ेंगा पान साल कुर्षी है ना है उतरना से दन कितना दिन लिए पचास साल चलेगा पचास पर नीच उतन न बोड़े पहले जो अरब पती थे वाज फुट पात पे है अज फुट पात से है आज अरब पती समझाग में चाहले तीस साल पहले अमारिक की दसा क्या थी सब जानते हैं गरीब थे एक मैनेजर थे लेगे देरे मैंजर से रिलाइन्स खोला, यह खोला, देरे करती करती करती, आज बिस्व का, टॉप का आज माना जाते है, क्यों? इसलिए उन्हें कर्म किया है, इतना दान दिया हम्बानिन है, बहुत दान दिया, हमको भी एक दिन बोले वो, धेरु भाई, जब उनका जन्म दिन था, स्वामी जा बंगले के सामने बिल्डिंग है, उसे उनका जरम दिन मना तीसरे मंजिल पे हमें बूलाया, हम भी गए, शांतिराजी के साथ में हम भी गए, उनका स्वामी जी आपको धन के इक्षा हो, तो फिर आप हमारे यहां से 10-20 लाख ले लीजिएगा, मैं न कह हतीरू भाई, मैं कभी मांगता नहीं हूँ, तो कोई और आजाएगा, ले जाएगा हमारा आपी स्वाइन दोर में, नका हमारे जू ट्रस्टी है, कोई राजा है, कोई अरभपती है, वो पैसा मांगने आपके हाँ, ओ भी नहीं जा सकते, तो हमारे ट्रस्टी मांगते नही है कि आगो मान के चट्टी है ओ Duckığını मांगती है इस लिए आपको ये दस हो यो भीछ लाग हो हमें स्विकानी है हमें तो अपने स्वाइया जी का जो भी ना मांगे देते हैं वही परियाप्त है हुआ है है जो कि सुमाइया बनाया कितने कालिज बनाई कितना सेवा कर रहे हैं गरीबों के लिए अस्टाल खोला केंप लगाए स्वर्ग को उन्होंने उपयोग नहीं किया स्वर्ग का सुख गरीबों को बाठ दिया तो ऐसे लोग जन्मन लेते मोक्ष में चला जाते मोक्ष में तो स्वर्ग को छोड़ देवे वो मोक्ष में चला जाता है कि परमात्मा सबसे उंचा पत दे दिता है समझे तो मेरे प्यारे आत्मा की गति जैसे कर्म करेगा वैसे उसकी गति होती है पाप करेगा तो निम्न गति पुन्न तो उच्य गती मध्यम में और निस्काम करेगा सीधा मोक्ष को इरात्ता रोग नहीं सकता हम को इसे निस्काम करो यह योग साधना है। और इसी को किस भगवान निगीता में कहा है कि योगा कर्मसु कौसलम कुछ करो भगवान का भाव करो इसे कोई गलत न होने पाए भगवान निस्काम है सकाम नहीं है जूठी पत्तर उठाएंगे तो भी सकाम नहीं है निस्काम है माननी चाहते है कि यूठी पत्तर मेरा मान बड़े है छोटा काम करते हैं सेवा करते हैं तो सेवा करता है निस्काम भाव से वो मोक्ष पालेता है सबको इस जीवन में निस्काम करना ही लक्ष है और लक्ष आपको मोक्ष है कुछ आज़ेगा मोक्ष आपका परम लक्ष है आइशे में रहे को चिला टूट गया आइसए में रख दिया आईसी में जब पादिया मोझे होस आया तसमिलता है साधाल जीहांज होता है विर्शोह नीची अ है बॉरा विचार मुठा लिया सो गए सी रह रख लिया गॡशंतना तो सब्सक्राइब जो मला एक्ष्थ है मुझा नहीं मिला नहीं नहीं जो मीला प्रेव ठिक है मिलता बहुत है, नहीं माग दें, बहुत बढ़े मिलता है, दिखो हम होच्टा इठा रहे हैं, संदीप निये भी, एक जाज दस नमर का मिठा रहे हैं, अपने आप बढ़ी अफ़ड़ी पक्वान कीचिन से आ जाता है, बढ़ा अनल दाता है, बहुत मीठा है, बहुत सद्द से बनाते हैं, संदा से ले आते हैं, बहुत अच्छा लगता है, तो मैं सूता हूँ, इतना पक्वान बढ़ी है, खाने वाला दो मन था नहीं कर भी, फिर पक्वान मिल गया है, पर मुंको प्रशाद इसा ग्राण कल भई, लीला बें, जो गुला जो गिला थी, जो गुला इसे अच्छा पक्वान आपका होगा, तो इसे हम आपको सब समय देंगे, साथ तारीश, चौदा की बीच, इन्हें साथ नहीं, सोला से लेकर, चौविस तक रहूँगा, उसमया आपका बढ़ी अपक्वान खागी, फिर इन दौर जाओंगा, मैं, अभी खा लिया, पक्व बाजम म मक्करू दिखाता हो आपके, तो मैरे बैन है, मानो जीवन मोक्ष के लिए है, मोक्ष क्या साथ है। जीवन में जन में आध तक क्या किया है, जो पाया, छूड़ जाएगा, जो छूटे गरन नहीं वो पआया नहीं, इसे जो नहीं छूटता, उसको पालो जीवन मे दोची नहीं छूटती, प्राण तो प्राणी मात को प्राप्त होता है, इसलिए तो बड़ी बात नहीं है, जीवन के लिए मिलता है, सही की रक्षा हो, सही की बिर्द्यो, स्वतरो, तंदरो, चलो, कूदो, लगी जो नहीं छूटता और मुश्किल से मिलता है, वो है ज्ञान वेदों का, वेदों ज्यान मुश्किल से मिलता है, समझे, मनुष्ट सही जन में, तो मैं दूर की जोपड़ी में चले जन में, वहां पे तकामी लग पढ़ने के लिए, अच्छे घर पैदा होगे, जहां साथ रखे हुए होगे, मौका मिलेगा, इसलिए ज्यान सब को नहीं म आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, जगत क्या है, इनको प्योग कैसे करना, आत्मा सक कैसे बिवार करना, और परमेश सक इस्तुती प्रात्ना उपात्ना कैसे करना, इसलिए बोध मंत्र से हो जाएगा, इसलिए मंत्र बड़े मुश्कित प्रात्त होता है मानुजीनों को, ह ज्ञान एक करना शुरू कहा है कि ज्ञान में हार विद्वार आएगा कुछ या कुछ अपने पास जो मिला उसको वहाँ को बाटेगा ग्राड या ज्रा ग्रमें अग्में बड़े बड़े सम्ने आप आते हैं जिनके अन्दर बढ़ मिल रहने बागते शंव की या विव यह बाज़ू supplements सैंटान है इसी तम जैंगते रहा हूं और आसरा ले रहे हैं तो इतने लो ले रहे हैं भागी लोग क्यों ने ले रह भाग भी नहीं हैं, क्या करें बीचारी, कासा सुन लेंगे, कहानी सुन लेंगे, रामाईर सुन लिया, उचे कर या बोज। और कित्तर बें प्राद। लेकिन उन्हें बोध हुआ कि नहीं है। मरोजन कर लिया अभिताब बत्चन साथ बैटके खोब मरोजन किया में नाभिताब बक्चन के साथ हैं क्या है पर आंद्धाब बक्चन का फसुफ प्ता नहीं चले को इसं याहां से निकलो सीधा राकेट जाता आगास में पुषिधा जाओ इसे साधना करो, पहला वेद ज्ञान की साधना, दूसरी साधना ब्रह्म ज्ञान की साधना, लेकिन सबसे पहले प्राण विज्ञान की साधना करना पड़ेगा, क्यों बिना प्राण को स्थिर किये, इंद्रिया स्थिर नहीं होगी, बिना प्राण की स्थिर किये, मन स्थिर नहीं होगा, बिना मन के इस्थिर हुए बुद्री इस्थिर नहीं होगी, बुद्री के इस्थिर हुए बना ज्ञान प्रगट नहीं होगा, योग की प्राप्ति नहीं होगी, योग मने ज्ञान, ज्ञान प्रगट हो जाए, योग है, इस ये सबसे प्राण को इस्थिर करो, इंद्रिया अपने अब इस्थिर हो जाएगी, मन बाद में इस्थिर हो जाएगा, बुद्धी इस्थिर हो जाएगी, हंकार, जब सब इस्थिर हो जाएगे, उसी इस्थिर अबस्थाक नाम योग है, और वही परमगति है, तो परमगति को पाने के लिए हमें प्रानया पहले करना ही पड़ेगा और आपको मंत्र शाथना और शब्द शाथना भी करने पड़ेगी शब्द ने ओम की शाथना मंत्र वेद की रिचाहिए जितने की चाहिए कल मैंने कराया था करना ही पड़ेगा नहीं सबसे उत्तम चीज जो वेद के विव्यांद है को वेद के जयांद है वो शातना है ब्रह्मशाथना कि 4 थाथना इसना लंग य है पराश था बार्दीस है शांगा तो परोगृष्ण geek करों वे जिदे पर्लाये समारपिर किया सभीनYE था मिला है हो जाता है जैसे लोहा ने समार पढ़कर आग के तो आगनी में हो जाता है जिस लोहें समार पढ़ने दूर बैठा रहा है लोगा अगनी के पास तो है थोड़ा गरम हो गया है लेकिन अगनी में कूदा नहीं है तो वो थोड़ा गरम रहेगा लाल नहीं होगा अगनी तो इसलिए पहले अपना शरूप जानों मंत्र से शब्दों से अपना शरूप जानों रूप तो देखा, माया का रूप, किता रूप माया का, माया भी रूप देखा न, कैसा है माया भी रूप, और माया का सरूप, आईशे का सरूप तु देखा नहीं न, सरूप क्या है, सत्य सरूपा, सनातन सत्य सरूपा, सनातन है और सत्य सरूपा है, उसको जानो, फिर क्या जानो, रूप तो जाना 14 लाए कि यो नियू कित्ते रूप हैं आपके, कभ़िए कफड़ है, कभर बंदर भंदर भंदर कपड़ पहला दो किसस । इसा वत पेहने वाला क्या है?, इसको नहीं जान पाई, कफड़ा पेहना है उ जानते हो, जो पेहना हुआ हो क्या है? स्वरूप का बोद नहीं होता तो स्वरूप के स्वरूप तब कब जग्यान होगा जब यह सरीर का चादर उतार के अंदर घुसो इंदियों की चादर हटागे अंदर जाओ मन की चादर हटाओ अंदर जाओ हंकार की चादर हटागे अंदर जाओ और बुद्ध की चादर भी हटाओ चित पहना चादर है उसको भी हटा दो ब कौन बचा आपका आत्मा तो आत्मा जब निखाली बिना पर देखे बिना चित बुद्धामकार के आत्मा बचाओ आत्मा का शुरूप क्या है उसको जानना है रूप नहीं शुरूप जानना है अभी तो कोई मा है कोई बेटा कोई एक ऐसे रिष्टे से आप सज्ञालते हो कि श्रूप है सत चीट श्रूप सत सता अनातन सनातन सता है आत्मा की और वह सनातन सत्ता जो आत्मा की है वो कैसा कांशस है शेतनी है उस शेतन्ता को कब जारूगे मिल्त के बाद नहीं जान तकते इसे जब आप जमानी है तब जाओ समाधि में अंदर जा अपने सारी कौंसस को चेतना को इंट्रोबट करो रिंट्रोबट चेतना करके और अपने आप में समा जाओ अपने आप में जो समाज आओगे तो अपने अंदर जो भ्यापक है परमाद मां असथ दानद शरूप उसका ज्यान हो जाएगा परमाद मेरात रूप भी बहुत देखा आपने बिद्धर बर्मांद परमाद विराट रूप है तरहीं स्वरूप क्या है सत्व सनातन सत्ता सनातन है सत्व सरूप है और चेतन है महाचेतन है परम चेतन है और आनन्द सरूप है परम आनन्द सरूप है परवानन्द उसी में है उस शरूप को बिना जाने मोक्ष नहीं होगा तो वहां जाने के लिए आपको प्रभ्रम विध्या अभ्यास करना ही पड़ेंगा रोव वेद के अनुसार ब्रभ्रम विध्या मेरा नाम मेरा अप्छा नाम अम ऑव मेरा थे या है तो तुम्हें वो धांप्राप्थ हो जाएगा ओम नाम से नहीं करोगे और नाम से थोड़ा सलाभ होगा इदर स्वार का सुख मिल जाएगा लेकिन मोक्ष नहीं मिलेगा यह इमाज पर तंजी लगाते हैं कि ओम का जब ओम का आर्थ विचार अज़ा गुणो चिंतन और ओम क जाएगे आनद की भावना किया भगवान की आनद की भावना किया ज्यान की भावना किया ज्यान की भावना किया प्राण की भावना किया प्राण की भावना किया यग की भावना किया यह जो भावना किया यग सुरुप नारायन प्राद सुरुप नारायन ज्यान सुरुप जाना अनुव जिस गुलाब जोंच चासिं डूम करके भीता रों मिठा सो जाती है ऐसे उसके आनुद के अनुद करना इसान करना पड़ेगा समझाएं तो अपना सरूप क्या है भगवान बेद कहते हैं तौम इस्थ्री अधिए तम पुमाना से तम कुमार है उतवा कुमारी तम नहीं रिटान अधिव जदो भथ विश्तुव्ण भखा अरे अभी तुम इस त्री है मरने बाद पूरुष बन जाएगा मर्द बन जाएगा अरे पत्नी मरा है इस्त्री बन गें और फिर पति बन जाएगा उसी पति वेद भावन काते हैं कि आज तुम पिता हो कल तुम पूत्र बन जाओगे आज ग्रेंट फादर हो यह ग्रेंट संबन जाओगे आज बड़े भाई हो मर के अपने माग घर में आ गर के छोटे भाई बन जाओगे बड़ा भाई मरा अपनी माग घर में आ गया चोटा भाई बन जाना ना कुछ दूदे आए तो भाई मरा बैंघुरू में जरा बिढ लिए भायरू में जरा बिढ लिए पत्नी मरी तो अगले जैने पति मारा गई वह पत्नी मारा आ जाए सब रिष्टे देखे हैं शार भी इस देख तुम अपना शरूप समझो इन रिष्टों है रिष्टों चक्क सब रिख्ठेभ डे के टेमपेलरी है। पूर्ण टेमपेलरी जब तक जीवन तब इतना है रिख्ठा है, मारा रिख्थे खत्में, हाँ, एक रिख्ठा है तो बड़ा है, उन्दोत भूल गुण रिख्ठा Meter, क्यों है, जोगि जितना तुम Chեंच करोगे देह, उस देह में भ बैठा होगा उस बुद्ध में गुरु बैठा होगा जो ज्ञान गुरु ने दिया है और जब तक तुम मोख्ष नहीं चले जाओगे तब तक गुरु के समन्द बना रहें मोक्ष पर्यंत गुरू कर रिष्टा बनाए इसलिए गुरू सर्फ सेष्ट माना जाता है, समझें, और इसलिए बिना गुरू बनाए, मोक्ष होता भी निकिसी को, गुरू बनाने पड़ता है, निगुरा नहीं, और काते हैं कि इसका रिष्टा कब छूट जाएगा, मोक्ष में रिष्टे नहीं चलते, तक गुरु का रिष्टा में मोक्ष में नहीं चलेगा, इसलिए वहां पर कोई और रिष्टा होगा, कौन से रिष्टा होगा, परम गुरु का रिष्टा होगा, परम गुरु का, परम गुरु कौन है, परमात्मा है, वेद बाहनी का प्रवक्ता, वेद ज्यान देनब परम गुरु परमाता इसका नाम ओम है पतंजर गाते हैं सब पूरे साम गुरु काले ना वक्षिदाद गुरु कौन है जो काल के बंधर में नहीं है काल जिसके बंधर में है जो पराचीन गुरुओं का गुरु है रिश्यों का भी गुरु सब का नायESE प्रत्रमप्य को पर्मात्म नाम ऊठकुक यह अद्य के तक हुट बना लह ते हमने बुरी है आप भी बनाते तो परूं मैं पर मह पार कोगो अवह वैसे असको गुरु बना लिया बस है है कि उस परनमात्मा कर साथ हुने है झाल सकफी है हुलünde कोने है और थाो मौक्ष्में नहीं हो जा इस थाम आएगा उट्मिन हो लिए धिर हो के साथ हो तो ज्ञान संगर गुरु करेंगा दे में हो तो पराण सस्थाय को ऑच्छे कर्म कर रहे हो तो एक के साथ संगर करुघ यह तो यह के साथ संगर अचय करऊश व इसके माने परमात्मा को साथ निश्काम करा रही हैं और प्राप कर रहे हो तो भगवान आपके साल नहीं है थम्यें और प्राण को जीवन दान दे रहे हो किसी को जीवन दान दे रहे हो उसकी रक्षा करे हो और प्राण वार भगवान कर सब दे में प्राण प्रभू है प्राण ब्रम्वः अरभु का रहे हो तो प्राण स्वरूप में प्रभुपि क्रीग थाप को बना रहेगा। हो और यदि ज्ञान स़रूब में हो बेनगी यह आंपके इंदर फिज्ञान का प्रकास्चार्खवर हो रहा है तो फिर आपको ज्ञान फर प्रहु जो कि ज्रूट होगी ज्रूपरमात्म को मार्वरस्थन देगा और हर्स्थी में मार्वरस्न स्थ apostle देगा विपत्य में हो आपके बिपत्य के साथ भी आपको साथ देगा आपको मरनन देगा हो इसलिए काते हैं परमात्मा को ज्ञान स्वरूप में भी आप ज्ञान के साथ भी अनवो करते हो जो ज्ञान प्रकट हुआ प्रभु आपको साथ हैं ऐसे ही जब समाध्य में जाओगे तो भगवान आनन् सब्सक्राइब कर देंगे बिल्कुल आनन्द के सिवा कुछ भी नन्वाने होगा केवल आनन्द होगा तो आनन सब्सक्रामात्मा मोग्ष में हमें सा राते हैं चार अरव 32 करोड़ वर्स तक चार अरव 32 करोड़ वर्स तक की एग पृत्वी की जगत की साइकिल है प्रगट और इतना ही प्रड़े की तो आठ रफ बिगड़े तब तक आपका खंड आन्द प्राप्त होता रहेगा कि तीवड़े अबद है 31 नील वर्स से भी ज्यादा 31 नील अकुछ आरफ वर्स कुछ करोर कुछ जार तो इत्र गार से जहां 31 नील वर्स से ज्यादा आनंद यानंद हो उसको पाने के लिए आप साधर नहीं करोगे गुलाड जानू चक्कर बेना होगे कि मुझे चेकर नहीं तो जीवन क्या है कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ बेकार्थ एक्तिस नीर वर्थ तक अनन्द कानव हो इसके ब्रह्म विद्याग्य भ्याद में पैर मोड़ के बैठना पड़ेगा साधना करने पड़े समया गया है यह आत्मा जो रिष्टे में आता है ख परमग्यान हो गिए आप जाओ अब मैं चालता है दूसरे ब्रह्म ऋप्रहाइन कराने के लिए यह नहीं जाओंगा तए गुरु भी मोक्ष्य पहले सुड जाता है उसका रिस्ता नहीं जाता है किसका रिस्ता रहेगा परम परमेशर का रिस्ता रहेगा जो अलाध या और सेष्ट है जो नवधा वक्ति से पारमात्मा को अपना बना करके और उसके आरण दूबता है वो उसको पा लेता है मुक्त हो जाता है आवा गवर्ण के बंदन छूट जाता है लेकिन ये जरूर है कि प्राप्त हुआ है मोक्ष बेगनिंग है तो इंड भी होगा किसी का नार्थ पोल है साथ पोल भी है जब बिनिंग है इंड होगा तो इंड हो कब तक इंड होगा एकतिस नील वर्ष के बाद कितना दे तक आनद में रहोगे बोलो कितना गुलाव चाहुंट एक निट में सौट में खता हो गया आणन्द एक बार मिल गया तो एक तिस नीड बर तक हटने वाले को कम जाधा नहीं होगा एक रस अखंड आनन्द एक तिस नीड बर से जाधा बना रहेगा ऐसा आनन्द इतने देद तक कानन पाने के लिए क्या आप दो चार घंटे साना रोज नहीं करोगे बलो गुलाब जाउन बनाने में आठ घंटा लगयाता है इसको बनाने में अधे आठ घंटा रोज लगाओ तो बहुत जल्दी मिल जाएगा इसे मान और जीवन प्रम ज्यान के लिए साधा के लिए हुआ है उसी में लगाना चाहिए तब आपके जीवन में ओ रस बरसेगा जो पा कर से निकलते हो जैसे एक अंधहरा मंदीर है बड़ा भरी किला और एक अंधा आदमी गेट बैठा है निकलनी पा रहा है तो पूछता है निकल जाओ चले जाओ ऐसा चले जाओ इधर जाओ लेट जाओ आगे जाओ दीवार में हाँ टिकालो ऐसे पकड़ बजाओ गेट ना बता दिया चला गया वो अब फिर वह घूम के लवटा तो भी वह आदमी महीं बैठा है क्यों तुम गए नहीं गए तो जैसा बताया अरे जैसा बताया फिर क्यों नहीं जा पाई निकल पाई बोले जब गेट आता था मच्छर काटते थे हाथ रागे मच्छर को खुज संसार की मच्छर काटते हैं संसार की मच्र काटते हैं संसार की मच्छर काडcą संसार उलज गहे मोक्ष रहागे इस ये मच्छर ना काट hi काटने दो मच्चरों को आप चलते चल जाओ गेट मिल जाएगा तक इतना परिश्चत आए बिश्म परिश्चत आए उंदो घबराना नहीं मच्चा रहा है काटेंगे विश्म परिश्चत आएगी दुख देंगी लेकिन आप शान करते हो बढ़ते जाओ ब्रमार्वर अंत म आपको गेट मिल जागा दनन आकर जाओगे मुक्त हो जाओए तमानव जीवन इससे बंदत दनải नीकलने के लिए गेट इस गेट में आंगे भिधूर मिन नीखल पाए तक इतना वड़ा दुरभाग गेई है। आज आज विद्या चरचा किया मैंने कल ब्रह्म विद्या चरचा होगी महदू धन्म तीन बार ओम बनाद कि ओ कि ओ कि ओ कि लुग। कि कि अ और जो कि मन को मस्टिक से हिर्दाय करना ले जाए जाए मस्टिक से हिर्दाय करना ले जाए कि ब्रेंग से हर्ड में जाना है ब्रे कि ब्रेंग में रिजिनिंग फेकलटी है ब्रेन में ग्ञान विग्ञान प्रसकृत होता है तो अपने ग्ञान को जो प्रगठ हुआ ख्यान जिएट klass如果你 नहें कुई करके एफ्य पानी डूपक लगाये फिर उपर आजे फिर डूपक लगाए फिर उपर ऐसे ही आप मन बुधी की भाल्टी को ज्ञान और प्राhn की रशी में बांद करके फिर्दय के कि मुटवाई और आनंद जल भरकर वापस आ जाए बार बार ह्याई व उम से जाए धीत तो सरसा सरसा सज्ञान का प्रकास मस्तिश्ट ने को जा रहा है और टच करिए ऐसे नोट को खिर्दिकरन्थ को टच करिए फिर धीरे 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 उसी ज्ञान को वापस लेआए जैंग बाल्टी को रसीबांद कोई में डुआया जल भर करके बाल्टी उपर खिंच लिया ऐसे मन बुद्धिर बाल्टी को डुआये फिर खीचिये मन को डुआये बुद्धि को डुआये कहां डुआये हिर्दय के कुए में हिर्दय के आनंद शागर में डुद्वाये भोलना नहीं प्रभू के साथ जाना प्रभू के साथ जाना ओम का नाम लेते वे जाना ओम डि के साथ ओम बना रहे और उसी प्रभु के सारे प्रवु नाम के सारे नाम तारता है आपको नाम ओम नाम के सारे हाट में टूँए और ओम नाम के सारे ही आप वापस आईए अती सूख्ष, थोरी हवा, बहुत दिर टाइम तक, जिनले एक साथ, एक मिनटमें सोला साथ परस्वान लेते हैं आप, उनको कम करके आठ साथ परस्वान पर आएए, और कम करिए, चार साथ परस्वान पर आए, और कम करिए, दो ये परस्वान, करिए और कम करिए एक ही सांथ एक ही प्रस्वाद आजा मिनट में नीचे जाना और अजा मिनट में ऊपर आना एक सांस बन गई, सोला की एक बन गई, देश काल संख्या पर्दिष्टो दिर सुक्ष्मा, देश काल संख्या भी पर्दिष्टो दिर सुक्ष्मा, दिर सुक्ष्मा करते हैं, सांसों को दिर सुक्ष्मा करते हैं, समय बहुत लगे, फाट नहीं, जल्दे हैं, प्रुप जलना नहीं पड़ता, परमात्मा चल के नहीं मिलता आप से, आप चल के मिलते हो, समझे, दोड तेस लगाओगे, तो छोटी शे अंगूठी पड़ी इस सड़क पे आपने दिखाई देगी, समझे, धीरे धीरे चलोगे तो अंगूठी दिख जाएके सड़क पड़ी है, और दिख जाएके सड़क पे, इतना धीरे चलोगे, छोटा-छोटा कन, बालू का कन चीन्टी का सरी दिखाई देगा, फार्ट में ने दिखता है, ऐसे ही, इतना स्लो स्पीड में, आप प्रान को ले जाओगे हार्ट में, ज्ञान को प्रविस्कराओगे हार्ट में, उतना ला हो दिख जिरे प्रवेज घरी नेद के पहले आव याल आचाते हो, आलशता है, आलशती है, इतना द को sûने नेदा हो जाती है, एतना नेदा गॉल गॉल के हो कह आँ अएं से ही, गाड निदा के जश्न जाते हो, दीरे दीरे, ऐसे, और धी फुल अवरनेस के साथ, फूल कॉ इस कीजिए और फिर बहुत धीरे धीरे फुल आवरनेस के साथ फुल कांसरसनेस के साथ वापस निकालिए कुए से फिर डूबी यह ग्रिया आपको एक घंटे तक करते जाना है एक घंटा तक तब आप डूब होगे दीरे दीरे करने बाद आव रूखिये जैसे बाल्टी की रसी टूट गई तो बाल्टी कुए में गिर गई अब नहीं निकलेगी आइसे ही आप अपने प्राण ज्ञान की डूरी को तोड़ दीजे और अपने सेल्व कांसर्स के रखी केवल ना आपके साथ प्राण जाए ना आपके साथ ज्ञान जाए केवल आपके शेतना जाएगी अपने शेतना के साथ अंदर दूबे रहिए पूल अगरनेद, फूल कानसुण, यान्न दूबे हैं, किसको डूंड रहें, परमात्मा को, आनंद को, आनंद सरूप में दूबे रहे, लेकिन पहले क्या मिलेगा, शोन सरूपनी मिलेगी, सत शरूपनी सनातन, आधिशक्त, जग्तभाय परामबा मिलेगी पहले, जब गेत प्रिविश करोगे ऐसे नोड के तो एक आवर्ण शादर इसा ओड़ा हुआ है वो शादर जो है वही आदिशक्ती है प्रकित है माता है आप को अपने गर्व में रखे हुए है आप गर्व से लेवर करिए प्रत करिए और बाहर आजाएए तो प्रकित के बंदन से हट लेगा लेकिन फार दिए बंदन को जैसे लेवर करके बच्चा गर्व से बाहर निकल जाता है ऐसी बाहर निकल आईए और उस समय बच्चा अपने दे को देखता है आप अपने शरूप को देखिए आप सत्यचीत शरूप आत्मा हो इतना भाव रहे अंदर पड़े हो एसे नोट के भीतर खुशे हो आप और क्या देख रहे हो सत्यचीत शरूप अजर अमर अविनाजी आत्मा जो न नारी है न नर है न छोटा है न बड़ा है न बूरा है न जवान है केवल चेतना है सत्य सब्चेतना में लीन हो जाई हो है और यही चेतना प्रानी मात्त के अदर बिद्दमान है प्रानी मात्म वहीचेतना है यही यहीं है इन अल लिविं बैमussa en 우리는 बैंस सबइन अमें एगी प्रगा चेतना है जसे मचारो किडियो व साब हो गधा ओ सम्मेः हो समेगी जीतना आत्मा की आत्वत हो जाई अपने स्वरूम जैसा प्रानी मात ते स्वरूम मे देखिए प्रानिमात और आप में कोई फरक नहीं है दे का फरक है मन बुद्धि का फरक होगा चित्ता अंकार का फरक होगा आत्मा से कोई फरक नहीं है सब आत्मा एक समान वन नस्थ ना किसी से खिखना है ना किसी से द्वेज है आत्वत रहिए और आगे जाईए परम सनातन परमानन्द सरू सचदानन्द सरू अखंड आनन्द सरू परमेशर में सरनागत हो जाईए पूर्ण समारपन पराभक्ति पराभक्ति में आत्मा भी समझ प्रत हो जाता है आत्मने स्वाहा आत्म समझ कर दिया अगने में गिर के और पिघल के गैद बन के लाल होके और शुद्ध हो गया ऐसे अपने आत्मा को जिसके उपर आवरण है उसको पहले तोड़ दिया निखा आली साथ मची हैं सची सुरू और सची सुरू आत्मा को और दुबा दिये क्यों उसमें आनंद का रंग रंगना है आनंद का रंग रंगना है इसे अपने शत्ता को भूल जाए अपने हम को मैं अजर अमर अभिनाशी आत्मा हूं ये भी बूल जाओ मैं धनवान हूं बलव इसे भूल जाए किया एद रहिए है आनंद सरू सचधानद सरू परमेश्र उसके सिवा कुछ धान नीजू अन्द सचित भी भूल जाए के वर आनन के वल रखन आनन परमानन ओमानन ओमानन को मानन ओमगानन उसे मग नरहिए झाल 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 आज एक घंटा कम से कम बैठेरानाद् आज एक घंटा कम से कम बैठेरानाद् उसे कोई प्रत्न नहीं होगा क्रिया के ब्यांड करम छूड़ गया साधना छूड़ गई अनभूती बस गुलाजवन बनाना मुं में डालना चवाना सब छूड़ गया अब मधूर रस्त का अनभा हो रहा है है ऐसे ही सारी क्रियाओं का अंत हो गया है कि क्योंगे जहाँ अत्रिया होती है वहाँ अंत हो गया वाहं पर अज्यान जीर हो गया अज्ञान सेख ध Chelsea क्रिया अत्रिया गया तब तब काड़ुन करम साथना होगी योग साथना होगी जहां पूरा हटा प्रगट हुआ क्रिया बंद हो गई अब यहां क्रिया नहीं है मात अन्भूत है जो गुलाब जामुन के मिठास के अन्भूत है यह भी नहीं रहेगा गुलाब जामुन यह सब्द भी नहीं रहेगा गुलाब जावन सब्द ने गुलाब जावन कहोगे गुलाब जावन गिर जाएगा तो गुलाब जावन सब्द के परे चले गए एक रस्क अन्हूती है ऐसे ही ओम नहीं कह सकते ओम तो नाम है ओम तो साधन है ओम के बियांड ओम में छूट गया दल्ट अकरोबढनबर से अभ्याथ मेरा लक्ष आत्मा चला गया ब्रहम में अन्हें लागा Kart आत्मात मां में बिलीन वीडान इस्थले कुछ नहीं बचा ओ मैं भी छूट गया सब छूट गया क्या पचा आनन इसा करते जाओ इसी जीवन में इसी साधा से वेद और योग हम करा रहे हैं समझें वेद मार्ग से आप योग कर रहे हैं इसी वेद मार्ग योग आपको मोख्ष तक मौचा जेगा आपको जीवन अमर हो जाएगा दोनों हाथ के हंदेलियों को रगड़िये गरब हो जाए तो आँखों के उपर शेरे के उपर फेर दीजिए अब करेंगे हम वोगत के लिए जो अबरोध आते हैं पीछ में उन अबरोधों को दूर करता है विविष्ण को अबरोध आया राम से मिलने में नहीं मिल पा रहा था बहुत कोशिश किया नहीं मिल पा रहा था शुग्रीम बहुत चाहता था नहीं मिल पा रहा था तो उस अबरोध दूर करने क्या किया उसने विविष्ण हनुमान जी साथ हो गया चुब्नीम हन्माजी साथ हो गया हनुमाद जी ने दरशन करा दिया दोनों को ऐसे variması यह प्राण देवता जो हनوमाद जी रूप में रुद्रूप से आपके दिमार्जमान है सेवक है आत्मा स्वामी है और प्रान सेवा है यहां पर प्रान भरम है लिए आत्मा की सेवा कि लागआ हुआ हर्वां जी शिव की सेवा में आएज़ि प्रान ब्रमत आपि शेवा में लगे है। गंटे विवे गंटे आप शेवा कर रहे हैं हाद उठाते हैं सिंधा यदों दों ंजी का रहे विखाते हैं सराथ प्लम संहित लगे वरे वदर गाते हैं तो आपकोद सrü्वध कर रहे आपको देए भगवान है सफैन आपके स्रेवग कोन होगे रुद्र रूप शिव होगे इसे ये प्राण जो रुद्र है वो आपके सेवक बन के दे मेरा रहे हैं इन से अच्छी सेवा लिजे गलत सेवा लिजे अच्छी सेवा लिजे और वही हन्वां जी रुद्र रूप में आपके संकट मोचन बन जाएंगे असंकट मोचन बन करगे आपके सब एक शाउख पूरी कर देंगे और सब कर देंगे संकट मोचन तो इसे संकट मोचन को साधिये अपना बनाएए बैर नहीं करना संकट मोचन से नहीं लंका जला देते हैं बैर आप बैर पालोगे तो यह संकट मोचन को जला नहीं लंका जला वीशन का प्रेम था, इसे वीशन का मका नहीं जलाए उन्होंने, सबका जला दिया उनका नहीं जलाए, यह यह आप अपने प्राणों को भगवान मानके प्रेम रखोगे, कि हमारे इश्ट देवता, प्रान है, हनॵान जी है, शिवजी है, आपके नगरी जले की नहीं, नगर में चमक आई या चमक आई यह जे बिवीशन लंकेश बन गया लंकेश कहा फुर बाद बेता हो शीडियों लुड़क रहा था लाज मुखे खा रहा था नुमां जी साथ राम से मिला तो यही आपकी दसा होगी तो प्राण को साधिये और लंकेश बन जाए प्राण साधिये अ आजे करना पहले दायने नाक को बंद करिए बायनाक से लंबी गारी साथ पूरा लंबी गारी साँए साँए खीचे छोड़े ताल बद ताल बने रिदम के साथ ब्रेक डाउन बीच मनें होना कि लिंक टूट गई नहीं प्रवा से पंखा चलता प्रवा से करेंट सुर्च किरन चमक्ति प्रवा से ऐसे एक प्रवा से स्वास चले स्वास खीचो अनमगरो शक्ती प्रवेश कर रही है हनमान जी शंकर भगवान हमारे शक्ती चार्ज कर रही है ता स्वास निकले तो सोचो हनमान जी हमारे रोग को दूर कर रही है हमारे अज्यान को दूर फ शक्तिमान हो गई, शक्तिमान हो गई सुरसा, मूँ फैलाती गई, वो प्रवेश करते गई, जैसे निकली हनमान जी बाहर, सुरसा का अज्ञान दूर हो गया, जो भ्रहम था, कि राम जी काम में सपल होगे नहीं होगे, भ्रहम था उसको, तो परिशाग लेने आई थी, जैसे निकले, अज्ञान नठ हो गया, और एक्तम ज्ञान प्रकट हो गया, और क्या बोल पड़ी, तुमारे इंद बल भी है, और बुद्धी भी है, तो अवश्य अपने काम सपल हो जाओगे, या जिरवाद भी हो गया, घोशना कर दी उसने, प्रसन्न हो गई, देवताओं को पता लगाएंगे, समाझ चलाएंगे, इसलिए मामूली शातन नहीं है, बहुत बड़ी शातना है, स्वाथ खीते वे, ओम के साथ, अंदर जारी हवा, और शक्ति का संचार कर रही है, प्रस्वाथ साथ, हवा बाहर जारी है, और आपके अंदर की रोग, अज्ञान को दूर फेंक रही है, ऐसा भाव से करते ये सो बार तक, सो बार तक का टाइम नहीं यहां कराने का, इसे दस पंदावा जित्ता हो, उतना ही, करते-करते माल वाथ ठक गए, तो रेस्ट के लिए बार रोग लिए, फिर अंदर रोग लिए, ये कुमग नहीं है, थोड़ा रेस्ट कर करना है, अब यहीं के लिए राइट से कीजिए, राइट से लंबी गारिसान, खीचिए, और अन्मो करी सूर नारायन का दिब्र तेज, उत्लम शक्ति लेकर प्रवेश कर रहा है, और सूर नारायन, सूर का तेज, आपके बिकार को, अज्यान को, अध्यान को, बिमारी को द ले ओम को ब्रेक नहीं करना, ओम के साथ अंदर प्रिविश कीजिए, और ओम के साथ बाहर जाएए, और ओम में सारा बल है, ओम में सारा ज्यान है, ओम में सारा अनन्द है, सब का मूल, बीज, ओम है, इसे बड़ा कोई शब्द नहीं है, कोई सब सेटने से, सेटों में सेट रही है, शक्ती प्रवेश कर रही है, प्रस्वा दू जा रही है, रोग अज्ञान दू जा रहा है, भाव से लंबी घरी करते जाए सो बार तक. अब बाहन निकाल के बाहर रोकिए. अंदर भर के अंदर हो किए, आप लेप्ट से खीचिए और राइट से निकालिए, लेप्ट से खीचिए, राइट से निकालिए, राइट से खीचिए, लेप्ट से निकालिए, राइट से खीचिए, लेप्ट से निकालिए. कर से जाई लगातार अब राइट्स खेंची लैट्स निकालीा राइट्स की लेट्स निकाली यह भी लगातार सो वार्टा करते जाना मन सौन के साथ जड़ा रहेगा मन अलग स्वार्त और नहीं याइए युनाइट होके जाएए अभाल कि और सब्सक्ष कि राइस निजयर भी laysson काले दैंट कई तील शेयर अधार रिखारी होगा वी मारी मिटाएगा और ज्न परगट करेगा कि दोनों स्मिलाई या रहे हैं गंगा जमना को इलाहवाद में मिलन हो रहा है और दोनों मिलने के बाद ना गंगा की सत्ता रही ना जमना की सत्ता रही सत्ता हो गई सुमना की तो सरस्ती की तो सरस्ती बन करके गंगा इलाहवाद से गंगा सागर तक जा रही है लोग नहीं जानते इसे गंगा ही गंगा का द गई शरस्ति, तो सरस्ति के प्रवाह जाता है हावड़ा तक आगे गंगा सागर तक, ऐसे इड़ा पिंगला मिलाय जा रहे है, संगम बनाय जा रहा है, सुसुमना बन जाए, जहां सुसुमना बन गई, सुसुमना नारी से प्राण का प्रवाह होने लगा, बस दिब ज्ञान छट्षे प्रगण दोनों तार विजलिक जुड़ गए, करेंट आ गई, करेंट आ गई, ऐसे ही दोनों विला पिंगला मिल जाने से दिव ज्ञान प्रगट हो जाएगा. यह भी सो बार्टक करना. अब बाएंस निकाल के बाहर रुख लिजिए, बाएंस अंदर भर के अंदर रुख लिजिए, दाहनस निकाल ये बाहर रुख लिए, दाहने से खीची अंदर रुख लिजिए, बाएंस निकाल के बाहर रुख लिजिए, बाएंस निकाल के अंदर रुख लिजिए, दाहने से निकाल ये बाहर रुख लिजिए, दाहने से खीची अंदर रुख लिजिए, बाएंस निकाल ये बाहर रुख लिजिए, बाएंस निकाल ये बाहर रुख लिजिए, दाहने से निकाल ये बाहर रुख लिजिए, दाहने से भर ये अंदर रुख लिजिए, ये तीन राउंड आपने रोका, तीन राउंड के जगाए आप 21 राउंड तक रोक सकते हैं, आप चौती क्रिया दोनों खुटना पकड़ लिजिए, स्वास छोड़ते पेट पिछकाए और खीटे पेट को फुलाईए, जैसे लोहार धंगनी चमड़ेगी जब दोरी खीटे हैं पिछकती है, हवा फैंकती है, जब दोरी धीले की जाती है तो हवा शक करती है, आइसे पेट आपका स्वास निकालते हैं पेट पिछके, स्वास खीते पेट फूले, ये क्रिया मन को पेट पर रखी और क्रिया करते जाए लगातार, इससे 36 पैट तक की बिमारी अपने आप गाव होगी, पुई दबा निखानी पड़ेगी, एक प्रवास से पेट पिछके, प्रवास से पेट फूले, प्रवास स्वास अंदर आवे और प्रवास से बाहर जावे, कि सोवार तक अंत में बाहर निकाल के बाहर उखना अंदर भर के अंदर उखना अब शेस्ट ब्रत स्वास खीनते वे च्छाती फेफड़ा फूलेगा इसा करते जाई बुणापे में जवानी आ जाएगी इत्ता भोजन पचेगा पूरा रस शक हो जाएगा अंदर सोवार करते करते जाई खूब भूग लगेगी वजन गटेगा फैड गटेगा विट्याल गटेगा सुगर गटेगा कमजोरी गटेगी फ्रेशनेस आ जाएगी आपके अंदर एकदम लगें बिल्कुल ओके हो गया को फैफड़ा फुले तो फैफड़े के एरबेग कुः फुलाना है न यह कोई फैफड़ा का एयरबेग सड़े नहीं एरबेग सड़ जाते हैं तो त्वी दमा आया जाता है तो सड़न को बचाने के लिए वहाँ शुद्ध ऑक्सिजन चार्ज करना होता जिस सड़े नहीं जो सड़ गया है वो नया फेपड़ा का सिल बन जाएगा दमा हो गया टीवी हो गई है इसके लिए से दमा टीवी दीरे दीरे अपने आप गाय हो जाएगी तो कैंसर के सिल जमा हो गए है एलेक्ट्राण जमा हो गए एलेक्ट्राण जमा हो जाते हैं तो एलेक्ट्राण जल जाएगे बिखर जाएगे लंबी इससाथ कैंसर भी मिट जाएगा लंबी गई सांथ कैंसर भी मिट जाएगा खरनागे, सो बार तक करना कम से काँ, अंत में बाहर निकाल के बाहर ओगी, बाहर होगी, रिलक्स हो जाईए, अंदर बरके, अंदर होगी, रोगने दो के रिलक्सेशन होता है, के यह करिया बढ़ती है और रोकने से क्रिया स्टॉप होके एक इस फंक टेज चल बन गाने कर एक एक आप आप करेंगे प्रानयाम इसमें एक और प्रानयाम है घर में बढ़ गई तो सी तल तक लेक प्रानयाम और नारी सोधन वह जीव से स्वाथ लेन नाक्ष निकालना है दो जीव निकालना जीव के टूब से स्वाथ भरना और जीव अंदर मुव बंद और नाक्ष निकालना यह पांटास वार एसे ब्लेड गरम हो गया है ना गरम जानमुझ किया था जैसे जिसे सोने को सोना गरम किया फिर पानी मटाल दिया हमने डानमुझ गरम किया था कसरा जलाने के लिए अब जीव से खींचा तो धातू फुष्ट होगे जम गई यह वा नाडी सोथ है अब प्राण है हम करते हैं प्राण को जो प्राण के आडर पर हम चलते थे ना अब ऐसा नहीं होगा प्राण को अपने आडर से हम चलाएंगे हमारी आज्यां उसको पालना पड़ेगा अभी हम उ हैं भारोक है रिजैं ऐसे मन को नग प्रक्र के दारश चिपके रहेंगे रिऌ कि अजरी तक जब तक मोल बंदना अगे आए जब तक पेठ श्कुले नहीं जब तख छाधी श्कुले नहीं अजर्ब तक ब्सुकुले नहीं ८ोलें दीज Conservation tempo Ind 와서 opini दें अब रोक हो जाएगा ह जब तक घबराट ना हो रोके रहे ये फुल क्लीन हो जाएगा आपका सरी क्लीन हो जाएगा रोग रही तो जाएगा और इंद्रियां बहर मुखी जो वासनों में जा रही थी वो सब अंदर अपने छत्ते बैठ जाएगी मन से जुड़ जाएगी मन बुद्धी से जुड़ बुद्धी चित से जुड़ जाएगा और चित आत्मा से जुड़ जाएगा बाहर रोकने से प्रत्याहार की सिद्धी होगी इंद्रियां अपने विश्यों का परिट्याक कर देंगी और अपने ओरीजिन के उचल जाएगी प्रत्याहार सिद्धी के लिए ओरीजिन के उच अंदर निरोकना फिर बार निकालगी लगाता तीन बार कम से कम बार हो किये और बढ़ाते बढ़ाते साथ limit करिए करत्या शिद्धी और अंदर जाओगे एक और करनेदी करनेभोती भी होगी तो फाल गैटर्टेंसन, हाइपर टेंसन, विकार आनिद्धा सब दूर होगा गारी नीद के अवस्थम पहुंचाओगे दूसी करिया है अभ्यानता भृति स्वाथ भरिये अंदर रोकिये और रोके रहे देर तक जब तक चेरा तम तमाना उठे आंखे टिप्ट पाएंगे चेरा तम तमाएगा कांशन सनाएगा रोके रहे और ओम ओम कि हाट रिलेक्स होगा फेफड़ा रेक्स होगा हाट फेफड़ा रेक्स होगा हाट फेफड़ में पापर चार्ज हो जाएगा पूर नस नाडियों पावर चार्ज वा सेल में पावर चार्ज होगा हड़ी के सिल में पावर चार्ज होगा ब्रेन के सिल में पावर चार्ज ह अपार शक्ति का संचार हो जाएगा कहीं शरीर में कोई अंग में कम्जूरी ने होगी और गुड़ापे में जवानी आ जाएगी जब घबराट हो धीरी धीरी बाहर निकालना बाहर ने रोकना फिर अंदर भरके अंदर यंदर रोकना तीन वार कम से कम रोकना ज्यादा जितने इचाओ पांच साथ वार भी रोक सकते हैं अब तीशी किया है बाहर भी रोके भी तर्विन बाय अभेंटर स्थम्भ प्रित्ति देश का संख्या भी पर दिश्टों दीर सुक्ष्माइब कि देश काल संख्या चना पाव दीर्ग सुद्धीर होगा समय से अशूक्ष्माइब हावा की कमी से हवा कम करना शूम्हय ज्यादा वणान एस से दिब ज्ञान प्रकत्ट हो जाएगा इसे सारीच수 त्हाएं अंत हो जाएगा चेश्ठा गरी हो जाएग 2-Biddi बी मन भी सब चेश्ठाइद हो जाएगा इस जेशारीत हो जाए उसी का नाम परमगती योग कहते हैं जो शरीर, इंद्रियंता, करण, चेशितरईत हो जाए दिभ ज्यान प्रकन हो जाता है और उसी का नाम है योग है तक परमगती जाया efecto drinking बुद्दिस्दिर हो गई परमगति हो गई तुम्हरा मिल गई बाहर भी रोकना और अंदर भी रोकना फिर बाहर रोकना फिर अंदर रोकना लगाता करते खरते आप चाहो इस श्रीक्या को 21 टाइम्स तक कर सकते हैं जे हुआ प्राणयाम ध्धान के लिए अब करेंगे प्राणयाम रिलेक्स करने के लिए जो बीमारी मिटाने के लिए करेंगे दोनों गुटने पकाड़के स्वान निकाल के पेट पिछगाई पेट इतना पिछगाई है के गुफा बन जाए और जब घबरात हो तब पेट धि पेट धीला करके स्वान भर लिए ये एक ही बार करिए कि समय पूत कम है अब स्वान भर ये छादी तानिये रिडिकेट्डी उठाए इसे जुगाए ठोड़ी कंट में दीजिए कंट में दीजिए प्रिसर रोके रहे देर तक जब तक घबराद नहों रोके रहे इसे छाती सिर्ट तक की बिमारी अपने आप मिठ जाएगी दवा निकाने पड़ेगे अपने आप मिठ जाएगी पार्किंग तंग लकवा शक्कार हो गएरा घबराट भी सिर सीधा स्वाद बार अवलाट कि रहा स्वाद बार ये अंदरों की रिडिकेट्डी उच्छ उठाए सिर प जब घबराट हो सिर सीधा साथ बार ये एक एक बार कराया आप इनको तीन तीन चार चार बार करना आप करेंगे ब्यायाम सामने पर फ़ला लिजे और पैर के उगलियों को उपर नीची दवाएए खोब कस दवाए उगलियों को खोब टाइट मूमेंट फिलाए फिद दव आए ये करने से ब्रेन रिलेक्स होगा रिजिंग फैकल्टी को आरा मिलेगा टेंसन हाइपर टेंसन ही होगा अब पंजे आगे जुगाए पीछे जुगाई ये खोब जुगाई आगी ओक जमीन चूजाए पीछे लेये कि पैनली चूजाए गुली से छूने जाएगी प्र गुल गुमाई ये कलाकवाई प्रसर देके एंटी कलाकवाई उल्टा पैर बदा लीजे गुमाई इसे एगडी की जलन पैनली का दर्द घुटने दर्द मिटेगा उल्टा दोनों पैरों के एक साथ मिला के कलाकवाई व्लता हो दोनों हाथ सामने का लिए कस को मुठ्टी हमाद एक ओक टॉप टाइट梵गे फिली लह खु टाइट ठाइट फिली फिली मुख लाइए ना से कृलाई के जो रमेटिक पेने मिट जाएगा उल्टा की एक एक रध्लिया है जाने हँ से ही कि अब तरेा ऑन ना है नब कुनी मोल कर लए अजे लगर के hmm मुल्ठी बांद के इसी को, अब दोनों कंदा पके लिए, कुनियों को गोल गोल खमाईए, कलाक वाईज, उल्टा खमाईए, कंदों दाद मिटेगा, अब आखों को उपर ले जाए, नीचे ले जाए, उपर नीचे आखों को खिचा दीजे, आखों की बिमारी के लिए है, र अब दाख मुआए, चार और गोलो को, उल्टा खमाईए, इससे गुलूकोमा में रहत मिलेगी, अब गर्दन के सरवाइकल के लिए, सिर्फ पीछे जुपाईए, आगे जुपाईए, पीछे आगे, पीछे, आगे, पीछे, आगे, अब दाएने कान को दाइने कंदे पर, । । । । । । । कि ढयने दाएं कभ ठोड़ी दाएं कदेऊ पाएं ठोड़ी भाय razor गोल गोल चारो ओ उल्टा गोल गोल जाएं पच्मतानास्न, बहुत लावकारी है अब बाया पर मोड करके नाग को खुटने से लगाए पवन मुक्तासन दूसरे पैर से दोनों पैर से एक साथ यह हवा रिलीच कर देगा तो जो पेट में कमर में टांग में दर्द है वो दर्द मिठेगा बेचे नहीं दो जागी घरी नहीं दाएगी अब दोनों पैर सी देट आएए और क्रास कर लिए पंजो राइट टर्ण से लेप टर्ण पंजा लेप टर्ण से राइट टर्ण कुछ किना हम छोड़ सुड़ कर रहे हैं यह नहीं समझा के हम भूल गए हैं समय की कार्ण से एक आज क्या छोड़ देते हैं पैर बदा लीजिए अब पंजे के उबर एड़ी रखिए पंजे के उबर एड़ी दोनों पंजे राइट से लेप्ट मरोड़िए पैर बदा लीजिए बाएं पैर को मोड़ कर घुटना खड़ा कर लीजिए और घुटने को राइट से लेप्ट ले जाएए घुटना लेप्ट रसी राइट मरोड़िए कि ओमोल राइट से लेप्ट एड्य कर लेप्ट लेप्ट रुटना लेप्ट से ल्जिए टिकुटना लेप्ट से राइट इहेए पैर को जांक रहा कि ये तो ये रहेगी गुटना राइट सिर्य खूब मरोडी इतना मरोडी है कि आपकी कमर्स ट्विस्ट हो जाए इसे श्रिप डिस्क बहुत जल्दी ठी हो जाएगा और भविश्ट श्रिप डिस्क हो गा ही नहीं अब पैर बदा लिजे राइट को फोल करिये गुटना खड़ा करिये शिर्फ अपोजिट डाइट समझाएगा जिदर घुटना गया उदर नहीं दूसरे तर जाएगा अब इसी में क्रॉस कर लिजे बार्ख दीजे इसी पैर को क्रॉस करके बार्ख लिजे पैर चैन्जी करना फोल करके घुटने के बगल में पांव रहेगा फोल्ड करके एक लेटा रहेगा एक पैर फोल्ड होगा अब घुटने पांस रहेगा अब क्रास करके बार रखिये अब क्रिया भई रहेगी मरोडिये घुटना राइट से लेवले खूब मरोडिये मरोड़ते को नहीं तूटे को नहीं तूटे को नहीं एलाटिक यह सखें जाएगी तूटे को नहीं आज जांग की उपर पैर जांग की उपर पैर जांग की उपर पैर मरोडिये खूब मरोडिये पूरा मरोडिये फ दोनों गुटनों को राइट सी लिफ ले आये अब दोनों पैरों को बीच में डेर फुट का फाल拍 gust महां आज हा गुटना और जांक के दर्द के लिए ए-डेर फुट पाँ दोगा पैरों दोगे नुटनों को दायें फिर रगा अ कि पैरों को बीच में देड़ फुट फांसल आए घुटना एड़ी पर छुएगा अब वापस अब देखिए बाया पैर को क्लाक वाई क्लाग वाई इससे साइट का दर्द मिटेगा टांग के नस्थ में पीछे दर्द हो रहा है न वो दर्द को बहुत जल्दी ठीक करें जाएगा और दर्द ज्यादा हो देश्पीड में करना रिवर्स पैर बदलीजी रिवर्स अब जिनको कभियत रहता पेड़ सापने ओधा मैंसेस क्लियार नियों था मैंसेस क्लियर करने के लिए पेड़ सापने के लिए एक रिया है लेकिन जो को मेंस से ज्यादा होता है डारिया है उनको नहीं करना है दोनों पर मिलाइए और दोनों परों को घड़ी की सुई जाथ है घड़ी की सुई जाथ है गोल-गोल रिवर्स आराम सरीर को धिला छोड़ी जी ओ धिला बिल्कु धिला दाने टांग को बाइं टांग को धाने हाथ को बाइं हाथ को धीला छोड बिल्कु धिला सिर को चेहरे को गर्दन को पीट कमर चाती पेट आत को धीला छोड़ बिलकुल धीला हिर्दैं को फेपड़ों को गुर्दों को तिली जिगर क्लोम को धीला छोड़ीजे बिलकुल धीला सरीर बिलकित धिलाव चिक कहीं तानाव नहीं है एक एक अंग कानी रिष्णा करें तीन काम आप करने हैं जी संगा में नाम लेता हमाने में दो रहें मानी में देखिये उसके अंदर परमात्मा की दिब शक्ति का अनुवा करें सबसे पहले दाने पर कंगुठा दो सिंगली, तीसरे गुली, चौतियों गुली, पांच मुली, पंजा, एडी, टकना, पंडली, घुटना, जां, कमर, बगल, कंदा, बायपर, बायपर कंगुठा, दू सिंगली, तीसरे गुली, चौतियों गुली, पांच मुली, पंजा, एडी, टकना, पंडली, घुटना, जान, कमर, बगल, कंदा, दानाहाद, दानाहाद का उठा, दूसें गुली, तीसें गुली, चौतें गुली, पांच मुली, पांच मुली, हंतेली, कलाई, कुनी, बाजु, कंदा, बायाहाद, बायाहाद का उठा, दूसें गुली, तीसें गुली, चौतें गुली, पांच मु कान दाइना गाल बाइना गाल ऊपर की ओस्ट नीचे की ओस्टुड़ी गर्दन पीट कमर छाती पेट आत हिर दें फेपड़े गुर्दे तिली जिगर कुड़न पूरी दाइं टांग पूरी बाइं टांग पूरा दाना हाथ पूरा बाइं हाथ पूरा सिर पूरा धर पूरा सरीर सिर से पहर तक देखते जाए आप बाहर खड़े हैं और जमीन पर सरीरा को पढ़ा हुआ है आप देख रहें कि बिल्कुर निरोग है सरीर आपका मन को ना भी परके विचार करें आप परमात्मा के दिना रहें से बच्चा मा के गर्व मेराता है और माता गर्व से रस को बच्च प्राण 소ा हाकिक बिल्कुरत हों कि प्राणी रख बाहरा है कोई धात कमी नहीं कोई फ्रीजर्शी और स्भुआ है और माल्स अस aurait आ परमात्मा के अंदर प्राण के कम जोरी नहींद रहें साहिर प्राण्मान निरोग हो ऐं प्रिशत्मी फट रहें चतान ठूतर है साघर के अन्दर, जम्קर्च पृत्वी अन्त्रा लिम समाह जाए ह। धर्ती के अंडर पर महात्मा का अनुबव करिए और धर्ती महात्मा से सब्धात्वों कर देल देले पानि चला जाए ह। देले देले परिफ कुन्दा जाए ह। ते धारंबा जाये, बाते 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 जाये, सागर के अंदर जाये, वहाँ विश्व लक्ष्मी का वास है, और विश्व लक्ष्मी का दर्शन करिये, सागर में, लारे उखती गिरती हैं घबरान ने डूबंग नहीं अब आप आपक Ś ऑपल जहीं जुक्ति जर लाए और अगने में लेड़ जाए अगने से आपका विकार जल रहा है चर्व जल रहा है योग जल लाहिए प्र सुगर जल है सब बेजाती प्रदार जलते चले जा रहे हैं और उत्तम स्वात शार्ज होता जा रहा है अज्ञान भस हो रहा है इंद्रिया सुध्ध हो गई मन सुद्ध हो गया, चित्य बुद्य अंकार सुद्ध हो गया, सुक्षम शरीर, ज्ञान के प्रकास, प्रकास मान हो गया, और आपकी आत्राव आगे जारे आकास के ओर, बाइमेंडल में हलकी हलकी उड़ते जाए, बादों साथ हरिये, बाद काले बादों में शिव नंदी परसवार बिजनी परवती है, नंदी परसवार शिव जल है, और डमरु बजना गरगराठ है बादल की, और बिजनी गिरना पार्विन राजी है, और जिटा फटकारतें से हो जी, अबुसराधार बरसा होती है, गंगा का आवतरन होता है, देखते जाई, और आग ज अखरा है बरसे का नहीं है ऑ्राफ फिर जंगे जहां बादल नहीं है जहां केवल हवा है पवन देड़ पवन्देव I power मेव प्रमा घड़मेश को उनसे बड़े पवंदे़ मजी बढ़े पवन्देव धासन करते और जो अप वंदेव को पवर देते हैं ओम का नाद है, ओम का नाद से पवन पावार आता है, ओम का नाद है, सिठ्ट के आद में ओम का नाद हुआ, सिठ्टी ओम का नाद हुआ, सिठ्टी ओम का नाद है, और ओम के रिवर्स नाद होने से सिठ्टी का प्रलाई हो जाता है, देख जाए, चंद्वा, मंगर, गरा, ब केल ओम को नद्धि मिन चैथी बनी एंग तो उसी से चल रही है उस सी बनास जयता आ उस पुरा परमान नदे ब्रेन के इन्दर पुरा प्रवांड है, ब्रेन परमान के छोटा रूप रूप होगा था जोटा ब्रेन प्रमान के रूप है और आप इसी के इंदर मन हैं झाल वेदू का ज्ञान उस ज्यान चुपा बड़ा हूदución सुन अभेच necessity विचारों को देखना कुछ करना नहीं साक्षी बन ऐसी बाइसागर कि आखी लोह सकते हो शकते हो क्लिद अब विचार आते हैं विचारों को भटा दिए अब विचार आने मत दिए निर विचार सुन नोजाए शूर जिस तंद्रा गारी नीद आ गई और गारी नीद फिल्गारी हिर्दाएं के अंतरार पहुंचाए बहुत बाई शूर्न है शूर्न में जाकि आधिसक जिक दंबा परमपराशक्ति मही मातला का दर्सन करिए उसके चादर को उटा दिए और अपना सुरूप देखे सची सरूप आत्मा को देखे और आजाए अपने सुरूप को प्रमभार्पन कर दिए प्राभक्ती से सारना कर दो जाए ओम क्या खंड आनद जूप जाई से लोहा प्रादान ओम अनन ओम अनन ओम आनन अनन ऑम उजाओ ओम उट जाए ऑम उट जाए ओления does not내 को यु ओ यह इहांसे सची द् Mercill आप उठे यह साधना आपको रोग रिलक्षेस्तान भी करोगे ना तो अब दिब शक्त परगट होगी बहुत शान्ति सारे रोग से इन बिर्त भी हो जाएगी अग्यान दूर जाएगा भ्रमिट जाएगा और आप आन्द कि लाराएगा को लुग वुष ऑन्दे उ Imamh radiation ऐपक शान आप उंप गजी उंप ऋनॸान डेवा शान Looks a-skneaija आफो योगा शान आपी करी एवा शाहति जापतव अजाटिए शुछ Online भी सामा शान बीवी ओम शानली जान थे यू रोग आफेने कल से थोड़े बढ़ा लिए, चालीज देवता कर्स कमा जाए, और आप कल बनागे CDM को दे देंगे, कल यहां तो गरेंगे, कल नहीं दे सकेंगे, तो फिर इसकी बाल कच्छी करवा पाड़ बाड़ी, सरोदेख बगल में हूँ, वहां पर मैं 7-8 ठारूँगा, वहां पर दे